दोस्तों, आपने 1971 में लड़े गए उस युद्ध के बारे में तो सुना ही होगा, जहां हमारे देश के जवानों ने पाकिस्तान के तिरानवे हजार सिपाहियों को सरेंडर करने पर मजबूर कर दिया था। ये भारत द्वारा पाकिस्तान पर दर्ज की गई इतिहास की सबसे बड़ी जीत थी। अब यूं तो इस जीत का श्रेय बहुत सारे वीर जवानों को जाता है, लेकिन उस जीत का श्रेय किसी एक सिपाही को दिया जाए तो Sam Manekshaw का नाम सबसे ऊपर आता है, जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध के दौरान भारतीय सेना के प्रमुख Sam Manekshaw वो सिपाही थे जिन्होंने अपने करियर में वर्ल्ड वॉर से लेकर इकहत्तर की जंग तक कुल पांच युद्ध लड़े हैं, लेकिन किसी भी लड़ाई में उन्होंने हार का सामना नहीं किया है। वो जाबाज होने के साथ ही बेहद चालाक युद्ध नीति में माहिर थे। साथ ही वो देश के पहले ऐसे इंडियन आर्मी थे जिन्हें फील्ड मार्शल के बड़े पद से सम्मानित किया गया था। और आज की इस वीडियो में हम Sam Manekshaw की उसी वीरता भरी कहानी के बारे में बताने वाले हैं, तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना। दोस्तों, इनकी वीरता की कहानी इतनी इंस्पायरिंग है कि इनकी लाइफ के ऊपर पूरी एक बॉलीवुड मूवी बनी है और इस मूवी में Vicky Kaushal आपको लीड रोल में नजर आते हैं। तो दोस्तों, Sam Manekshaw का जन्म तीन अप्रैल उन्नीस सौ चौदह के दिन पंजाब के अमृतसर में रहने वाले पारसी परिवार में हुआ था। और आपको जानकर हैरानी होगी कि जो मानेकशॉ इंडियन मिलिट्री का इतना बड़ा नाम माने जाते हैं, वो दरअसल सेना का हिस्सा कभी बनना ही नहीं चाहते थे, बल्कि उनका सपना तो अपने पिता की तरह एक डॉक्टर बनने का हुआ करता था। दरअसल जब उनकी उम्र पंद्रह साल हुई तो उन्होंने पिता से आगे की पढ़ाई के लिए विदेश जाने की जिद की, लेकिन उनके पिता ने विदेश भेजने से साफ मना कर दिया। अब चूंकि बचपन से वो बहुत ही गुस्से और अकड़ वाले बच्चे थे, ऐसे में पिता के विदेश ना भेजे जाने पर उनका गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया और उन्होंने अपना डॉक्टर बनने का सपना छोड़कर सेना में भर्ती होने का एग्जाम दे डाला। और इस एग्जाम को पास करने के बाद से साल उन्नीस सौ बत्तीस में उन्होंने I M A यानी कि इंडियन मिलिट्री एकेडमी को ज्वाइन कर लिया। और दोस्तों, इस तरह से ड्रीम जॉब ना होते हुए भी मिलिट्री में Sam Manekshaw का करियर बन गया। ये वो समय था जब हमारा देश भारत आजाद भी नहीं हुआ था और हमारी भारतीय सेना अंग्रेजों के लिए जंग लड़ा करती थी। यहाँ तक कि हमारी आर्मी को भी उस समय ब्रिटिश इंडियन आर्मी कहा जाता था। अब साल उन्नीस सौ उनतालीस में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ तब Sam Manekshaw British Indian army में कैप्टन का पद हासिल कर चुके थे और इसलिए वर्ल्ड वॉर में वो ब्रिटिश सेना की तरफ से एक अहम भूमिका निभा रहे थे। और दोस्तों, साल उन्नीस सौ बयालीस के दौरान जब Sam Manekshaw वर्मा देश के अंदर अपने जवानों को जापान के सिपाहियों के खिलाफ लीड कर रहे थे, तभी वो एक मशीन गन के शिकार बन गए और उन्हें पेट में कई सारी गोलियां लग गईं। उनका पूरा शरीर खून से लथपथ हो चुका था, लेकिन फिर भी उन्होंने घुटने नहीं टेके और लगातार दुश्मनों को अपनी गोलियों का शिकार बनाते रहे। ब्रिटिश आर्मी के divisional commander major general David Cowan इस नजारे को अपनी आंखों से देख रहे थे और Sam Manekshaw की वीरता से वो इतना प्रभावित हुए और वो दौड़कर उनके पास गए और अपनी यूनिफॉर्म से खुद का मिलिट्री क्रॉस उतारकर उनकी वर्दी पर लगा दिया। उस समय इनकी हालत देखकर सबको लग रहा था कि अब ये जिंदा बिल्कुल भी नहीं बचेंगे, लेकिन इससे पहले उन्हें कुछ होता, शेर सिंह नाम के एक सिपाही ने उन्हें अपने कंधे पर उठाकर उस खतरनाक गोलीबारी के बीच से बाहर निकाला और तेजी से दौड़ते हुए सैम को सीधा एक ऑस्ट्रेलियन डॉक्टर के पास ले गए। अब जब डॉक्टर ने मानेकशॉ की हालत देखी तो उसने ये कहते हुए इलाज करने से इनकार कर दिया कि इनके बचने के चांसेस लगभग ना के बराबर हैं। दरअसल डॉक्टर को Sam Manekshaw के बच पाने की उम्मीद बिल्कुल भी नहीं थी।
ऐसे में वो उनका इलाज करने में अपना समय वेस्ट नहीं करना चाहता था। लेकिन शेर सिंह ने जब उस डॉक्टर को इलाज करने के लिए फोर्स किया, तब आखिरकार डॉक्टर ने ये चेक करने के लिए कि मानेकशॉ कितने होश में है, जानबूझकर उनसे सवाल पूछा कि नौजवान तुम्हें क्या हुआ है। और दोस्तों इस सवाल का जवाब देते हुए मानेकशॉ ने कहा कि मुझे एक खच्चर ने लात मारी है। ये जवाब सुनकर डॉक्टर के चेहरे पर भी हंसी आ गई और वो उनका इलाज करने के लिए राजी हो गया। आपको जानकर हैरानी होगी कि Sam Manekshaw को लंग्स, लीवर और किडनी में कुल सात गोलियां लगी थी और इतनी बुरी तरीके से घायल हो जाने के बाद भी उनका जिंदा बच निकलना वाकई में किसी चमत्कार से कम नहीं था। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आजाद हुआ, भारत पाकिस्तान विभाजन होने के बाद Sam Manekshaw को गोरखा रेजिमेंट में पोस्ट कर दिया गया, क्योंकि इससे पहले वो जिस रेजिमेंट में थे, विभाजन के बाद वो रेजिमेंट पाकिस्तान का हिस्सा बन गई थी। और दोस्तों Sam Manekshaw खुली जुबान वाले इंसान थे, अपनी किसी भी बात को कहने से कभी नहीं चूकते थे और यही वजह थी कि उनकी अपने सीनियर से और राजनेताओं के साथ बिल्कुल भी नहीं बनती थी और अपने इसी स्वभाव की वजह से उन्हें सिपाही बहुत ज्यादा पसंद करते थे और जवान सच्चे दिल से उनका सम्मान करते थे। अब दोस्तों यूं तो Sam Manekshaw अपनी लाइफ में एक से बढ़कर एक मुश्किल और मुसीबतों का सामना कर चुके थे, लेकिन उनकी जिंदगी की सबसे कठिन चुनौती उनके सामने तब आई जब भारतीय सेना के सबसे सीनियर कमांडर होने के नाते साल उन्नीस सौ उनहत्तर में उन्हें आर्मी चीफ बना दिया गया। दरअसल हुआ ये कि पूर्वी पाकिस्तान के सिपाहियों का अपने नागरिकों पर अत्याचार इस हद तक बढ़ गया था कि वो लोग अपनी जान बचाने के लिए भारत की तरफ पलायन कर रहे थे। और इस मामले की गंभीरता को समझते हुए उस टाइम की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने Sam Manekshaw के साथ तुरंत एक मीटिंग की और पाकिस्तान को जल्द से जल्द एक मुंह तोड़ जवाब देने के लिए बोला। असल में इंदिरा गांधी चाहती थी कि ये युद्ध जल्द से जल्द शुरू कर दिया जाए, लेकिन मानेकशॉ के हिसाब से उस समय जंग शुरू करना भारत के लिए उचित नहीं था, क्योंकि तब दुश्मन सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि चीन भी था और अगर चीन और पाकिस्तान दोनों के साथ एक ही समय पर जंग शुरू हो जाती तो ऐसे में भारत की हार निश्चित थी। इसलिए मानेकशॉ ने इंदिरा गांधी के जंग शुरू करने के आदेश को सिरे से नकार दिया। और दोस्तों वाकई में इंदिरा गांधी जैसी स्ट्रिक्ट प्रधानमंत्री के आदेश का उल्लंघन मानेकशॉ जैसा ही जनरल कर सकता था। हालांकि मानेकशॉ ने पीएम को जंग के लिए मना करने का अपना कारण भी बताया और युद्ध की तैयारी के लिए उनसे थोड़ा सा समय भी मांगा, जिसके बाद भारत और पाकिस्तान के बीच ये युद्ध तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर के दिन शुरू हुआ। मानेकशॉ के नेतृत्व में भारत का पलड़ा शुरू से ही भारी रहा, जहां भारतीय सेना एक के बाद एक अहम मोर्चे को अपने कब्जे में लेती गई। हालांकि जंग शुरू हुए अभी सिर्फ कुछ ही दिन बीते थे कि मानेकशॉ ये बात समझ गए कि अगर ये युद्ध ज्यादा लंबे समय तक चला तो इसमें भारत का जीतना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए उन्होंने ताकत के साथ अपनी अकल का भी इस्तेमाल करते हुए जानबूझकर ये दिखाना शुरू कर दिया कि भारत हर एक फील्ड में पाकिस्तान से कितना आगे है। अब वो ऐसा इसलिए कर रहे थे ताकि पाकिस्तान के सिपाही लड़ने से पहले ही मानसिक रूप से हार जाएं और भारत के सामने सरेंडर कर दें। अब मानेकशॉ की ये रणनीति वाकई में काम कर गई, जिसके चलते 16 दिसंबर यानी कि युद्ध शुरू होने के तेरहवें दिन ही पाकिस्तान की सेना ने भारत के सामने घुटने टेक दिए। और दोस्तों बताया जाता है कि जिस समय पाकिस्तान के सैनिकों ने सरेंडर किया था, न सिर्फ गिनती में भारतीय सैनिकों से ज्यादा थे, बल्कि उनके पास हथियार भी हमारे सिपाहियों से बढ़कर थे। लेकिन इस सब बात का कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था, क्योंकि मानेकशॉ पहले ही भारत को जीत दिला चुके थे। और ये कोई छोटी मोटी जीत नहीं थी, बल्कि ये पाकिस्तान पर एक ऐसा कड़ा वार था जिसने कि उसे दो टुकड़ों में बांट दिया और दुनिया के अंदर बांग्लादेश के रूप में एक बिल्कुल नए देश का जन्म हुआ। इसके बाद से मानेकशॉ देश के लिए एक हीरो बन गए, जिन्हें कि साल 1972 में भारत के दूसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। और दोस्तों 1973 में उन्हें सेना के सबसे बड़े पद फील्ड मार्शल से भी नवाजा गया। हालांकि सम्मान को प्राप्त करने के दो हफ्ते बाद 15 जनवरी 1973 को उन्होंने एक्टिव सर्विस से रिटायरमेंट ले लिया। लेकिन दोस्तों अपने बेबाक अंदाज के लिए वो तब तक जाने गए जब तक कि 2008 में चौरानवे साल की उम्र में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा नहीं कह दिया। और दोस्तों इनके बारे में आपको और अच्छे से जानना है तो इनके ऊपर एक मूवी आ रही है जिसमें Vicky Kaushal लीड रोल में है, आप उसे देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ तक कि बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।